नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नरोत्तम और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग कैसे 20 रुपए में ही अपना घर पर ही एक नया led bulb बना सकते हो। तो इसके लिए आपको led bulb बनाने का जो भी सारे सामान हमें ज़रूरत होता है उसको ख़रीदना पड़ेगा और ये सारे सामान आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर ही मिल जाएंगे और ये सारा सामान का जो पैसा होगा वो सिर्फ 20 रुपये में ही आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले क्या-क्या सामान चाहिए मैं आपको बता देता हूँ और इनका नाम भी बता देता हूँ। देखिए, ये एक डिफ्यूज़र चाहिए जो कि हमारा led bulb के आगे में लगा हुआ होता है। उसके बाद ये एक हमारा हीटसिंक प्लेट चाहिए जिसके ऊपर कि हमारा डीओबी हो या फिर एमसीपीसीबी हो वो लगाया जाएगा। उसके बाद ये दोनों स्क्रू होता है जो कि हमारा डीओबी या फिर एमसीपीसीबी को इसके ऊपर लगाने के बाद टाइट करने के लिए काम में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर एक हाउसिंग होता है इस प्रकार का जो कि हमारा बॉडी होता है led bulb का। और उसके बाद हमें चाहिए एक बी ट्वेंटी टू कैप जो कि इसके ऊपर में लगेगा, जो कि हमारा होल्डर में लगाया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर इतने ही सारे चीज़ आपको मिल जाएंगे दस रुपये में। उसके बाद यहाँ पर देखिए, ये जो हमारा डीओबी होता है या फिर एमसीपीसीबी या फिर ड्राइवर वाला led bulb बनाओगे तो वो थोड़ा सा ज़्यादा पैसा लगेगा, अगर डीओबी वाला बनाओगे तो थोड़ा सा कम पैसे में हो जाएगा। तो हम यहाँ पर नाइन वाट का led bulb बना रहे हैं तो इसीलिए मैंने यहाँ पर नाइन वाट का डीओबी ले रखा हूँ। तो ये डीओबी आपको छः या सात रुपये में मिल जाएगा और इसके साथ ही आपको एक एमओबी और एक फ्यूज रजिस्टर लगा लेना है ताकि इसका लाइफ बढ़ जाएगा और ये जो हमारा इसका प्रोटेक्शन भी बढ़ जाएगा और हमारा डीओबी बहुत ही ज़्यादा लंबे समय के लिए जलेगा। और ये दोनों को यहाँ पर कैसे लगाते हैं उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखा हूँ, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, ये बल्ब को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये बी ट्वेंटी टू कैप को ले रहा हूँ। इसके साथ देखिए हमारा दो वायर लगा हुआ है। अगर आपका दो वायर लगा हुआ नहीं है तो आप यहाँ पर दो वायर को सोल्डरिंग आयरन के माध्यम से लगा सकते हो। तो चलिए ये जो दोनों वायर है इसको मैंने हाउसिंग के अंदर डाल देता हूँ और ये बी ट्वेंटी टू कैप को इसके ऊपर कुछ इस प्रकार से मैंने फिट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, जब भी आप एक नया बल्ब खरीदते हो कंपनी वाला, जो हमारा कंपनी बना के भेजता है, तो वहाँ पर देखिए ये जो हमारा बी ट्वेंटी टू कैप होता है इसके ये जो नीचे की साइड होता है यहाँ पर आपको छोटे-छोटे छेद देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वो जो कंपनी होता है वो हमारा बी ट्वेंटी टू कैप को ये जो हाउसिंग होता है इसके साथ पंच करके भेजता है ताकि ये जो हमारा बी ट्वेंटी टू कैप होता है ये हमारा हाउसिंग से ना निकले। लेकिन हमने यहाँ पर जो बनाते हैं ये हमारा निकल जाएगा क्योंकि यहाँ पर हमने इसको पंच नहीं कर रहे हैं। हमारे पास तो पंचिंग मशीन नहीं है तो हम इसको यहाँ पर इस प्रकार से टिकाने के लिए फेविक्विक को डाल के इसको मजबूती से चिपका सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फेविक्विक को डाल देता हूँ। तो थोड़ा थोड़ा आपको फेविक्विक डाल लेना है जो कि हमारा पाँच रुपये में मिल जाएगा सभी जगह पर। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से ये हमारा बन जाता है ऊपर का भाग, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो इसके बाद क्या करना है, ये जो हमारा देख रहे हैं ये जो हीटसिंक होता है इसको ले लेना है। तो इसके बीच में जो बड़ा सा होल होता है इसके अंदर ये दोनों वायर को निकाल लेना है और ये हीटसिंक को इसके ऊपर कुछ इस प्रकार से फिक्स कर लेना है।
तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से फिक्स कर लेता हूँ। तो ये हमारा प्लास्टिक का बॉडी है, तो यहाँ पर हम इसको फेविक्विक से चिपका लेते हैं। तो थोड़ा सा फेविक्विक मैंने इसका साइड साइड में भी डाल देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से ये जो हमारा हीटसिंक का प्लेट होता है इसको इसके अंदर डाल के फेविक्विक के दौरान चिपका लेना है। और इसके बाद ये जो हमारा डीओबी है इसके बीच में भी एक बड़ा सा होल होता है, तो ये बड़ा सा होल के अंदर ये दोनों वायर को निकाल लेना है। तो देखिए दोस्तों, ये डीओबी को हीटसिंक की प्लेट के साथ कसने के लिए यहाँ पर होल तो होता है और साथ ही हमें स्क्रू मिलता है, तो ये दोनों स्क्रू को मैंने यहाँ पर लगा के टाइट कर लेता हूँ। इससे पहले दोस्तों यहाँ पर इसका जो पीछे की साइड होता है ये हमारा डीओबी काफ़ी ज़्यादा गर्म होगा, तो इसीलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा हीटसिंक का जो पेस्ट होता है इसको लगा लेते हैं। ये देखिए, ये एक डिब्बा आपको दस रुपये में मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर, तो इसको यहाँ पर हम यूज करेंगे। तो यहाँ से हम थोड़ा सा निकाल लेते हैं और इसके नीचे में हम लगा लेते हैं। तो अच्छी तरीके से हम इसको चारों तरफ फैला देंगे। तो दोस्तों इसको लगाने से ये होगा, ये जो हमारा ज़्यादा गर्म हो रहा है ये हमारा इतना ज़्यादा गर्म नहीं होगा, ये हीटसिंक पेस्ट इसको ठंडा रखेगा। तो चलिए अब हम यहाँ पर स्क्रू के दौरान इसको कस लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों स्क्रू को अच्छे से टाइट कर लिया हूँ। अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमारा दोनों वायर है एक वायर को हम रजिस्टर की एक लेग के साथ सोल्डरिंग कर लेंगे। ये जो हमारा लेग यहाँ पर बाहर की तरफ निकला हुआ है, तो चलिए इसको मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से ये पहला वाला वायर को सोल्डरिंग कर लेना है और जो हमारा दूसरा वायर है इसको हम ये एमओवी का जो दूसरा लेग है इसके साथ सोल्डरिंग कर लेंगे, क्योंकि एमओवी का जो पहला लेग है उसके साथ रजिस्टर कनेक्ट हुआ है और इसके साथ ये हमारा एक वायर कनेक्ट हो गया, तो ये दूसरा वायर को हम इसके साथ कनेक्ट करेंगे। तो चलिए इसको मैंने सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमें यहाँ पर इसको सोल्डरिंग कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा सोल्डरिंग हो जाने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारा डिफ्यूज़र है दोस्तों इसको हम इसके ऊपर लगा लेंगे। तो चलिए इसको मैंने यहाँ पर इसके ऊपर कुछ इस प्रकार से लगा लेता हूँ। और ये देखिए दोस्तों हमारा led bulb बनके तैयार हो चुका है। दोस्तों ये हमारा होल्डर है, तो इसमें मैंने ये led bulb को लगा लेता हूँ। तो देखिए हमारा led bulb कितना अच्छी तरीके से जल रहा है, आप लोग देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको खोल के भी दिखा देता हूँ, ये हमारा वही वाला led bulb है, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर। तो काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि ये फेक वीडियो है, तो यहाँ पर देख लीजिए, कोई भी मैंने आपको झूठ नहीं बता रहा हूँ, जो भी आपको दिखा रहा हूँ बिल्कुल आपके सामने में ही मैंने यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ। आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा ये हमारा रोशनी दे रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप भी अपने घर पर ही led bulb को खुद बना सकते हो, बिल्कुल नया वाला। आप लोग देख सकते हो बिल्कुल ये हमारा नया दिख रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये साइड में थोड़ा सा ये कट दिख रहा होगा। तो यहाँ पर जब मैंने ये जो दोनों वायर को सोल्डरिंग कर रहा था ना, तो वो सोल्डरिंग आयरन थोड़ा सा लग गया, इसी वजह से ये हमारा कट जैसा यहाँ पर दिख रहा है। नहीं तो बाकी इसमें और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ही नया जैसा दिख रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिए, और इसी प्रकार का ही वीडियो हर रोज़ देखने के लिए हमारा ये चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।